आज हम माता रानी के लिए प्रसाद बना रहे वो है माता रानी के पसंदीदा काले चने, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी है, एकदम नए डिफरेंट तरीके से मैंने बनाया है। आप एक एक चना देख रहे होंगे, मसाले में लपेटा हुआ है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो पूरी रेसिपी ज़रूर देखिए और ज़रूर आप भी ट्राई कीजिए। तो यहाँ मैंने एक कप चने लिए थे, जिनको मैंने रात भर सोक करके रखा था। कम से कम सात से आठ घंटे आप सोक कीजिए बेस्ट रिज़ल्ट के लिए और आप देखोगे कितने बढ़िया से ही सोक हो चुके हैं। चलिए इनको मैं कुकर में डाल देती हूँ। कुकर में डालने के बाद इसमें हमें पानी ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं तीन कप पानी का ले रही हूँ। एक कप चने मैंने लिए थे, तीन कप पानी इसमें डाल दिया। इसमें कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे हम। इसमें डाल देती हूँ मैं एक छोटा चम्मच तेल का, साथ ही एक तेज पत्ता, इससे बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आएगा। और नमक आप डाल दीजिए टेस्ट के अकॉर्डिंग या आधा चम्मच नमक का डाल दीजिए। इसके बाद कुकर को कर लीजिए बंद। तेज़ आँच पे आप लगा लीजिए दो सीटियाँ और धीमी आँच करते हुए पंद्रह मिनट आप छोड़ दीजिए, सीटियाँ लगने दीजिए, बहुत बढ़िया से पक जाते हैं। और पकने के बाद कुकर ठंडा होने के बाद मैंने इसको खोल लिया। आप देखोगे चने जो है बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। यही हमें चाहिए। तो चलिए इसको रखते हैं साइड में, मसाला तैयार करते हैं। उसके लिए मिक्सी के जार में डाल रही हूँ मैं दो हरी मिर्ची, एक इंच अदरक का टुकड़ा है, एक छोटा चम्मच जीरे का लिया है मैंने और लगभग डेढ़ बड़ा चम्मच भर के कसूरी मेथी का ले रही हूँ। बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आता है कसूरी मेथी का। थोड़ा सा आमचूर रहेगा, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्ची, आप लाल मिर्ची कम ज़्यादा कर सकते हो। थोड़ी सी हल्दी मैंने यहाँ पे डाल दी है। और जो मेन मसाला रहता है वो ही धनिया पाउडर इसका, तो तीन छोटे चम्मच भर के धनिया पाउडर का यहाँ पे मैं डाल रही हूँ। ये मेन इसमें रहता है। और इसमें मैं थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड कर ले रही हूँ। आप चाहे तो काला नमक भी डाल सकते हो। और जो मेन हम डाल रहे हैं इसको डिफरेंट बनाने के लिए, ये बॉइल्ड चने दो चम्मच भर की और साथ ही चने वाला ही पानी जिसमें हमने बॉईल किया था ना, वो पानी बिल्कुल फेंकिएगा नहीं, उसी का यूज़ करेंगे हम आगे भी। तो इसकी हम पेस्ट बना लेते हैं। पेस्ट बनाते वक्त मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड किया था चने वाला ही। चलिए अब चने बनाना शुरू करते हैं। या बड़ी सी कढ़ाई ले ली है मैंने, इसमें दो छोटे चम्मच ऑयल का मैं डाल दे रही हूँ। ऑयल जैसे गर्म होता है तो इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा जीरा, एक छोटे चम्मच जितना, और एक चुटकी हींग यहाँ पे मैंने डाल दी। और जैसे ही जीरा तड़कता है तो ये जो पेस्ट हमने बना के रखी है मसाले की, वो हम यहाँ पे डाल देंगे। हम इसे प्याज लहसुन का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे। आप चाहो तो प्याज डालना चाहते हो तो पहले आप प्याज को भून लो, उसके बाद ये मसाला उसमें डाल सकते हो। अच्छे से मसाले को हमें पकाना है धीमी आंच पे। मसाला ऐसे लगे आपको जल रहा है तो थोड़ा सा पानी आप मिला लीजिए उसमें और पानी मिलाकर हम इसको बढ़िया से भून लेंगे। तो बहुत ही अच्छे से धीमी आंच पे चार पाँच मिनट आप भुनेंगे ना तो ये जो पेस्ट हमने तैयार किया ना, इसका जो फ्लेवर है ना बहुत बढ़िया सा आने लगता है। तो बस जैसे ही आपको लगे कि थिक हो चुकी है पेस्ट हमारी, थोड़ी सी बारीक कटे हुए धनिया भी मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। आप चाहे तो जब पेस्ट हम बना रहे हैं उस वक्त भी धनिया को आप ऐड कर सकते थे पेस्ट बनाते वक्त।
अच्छे से मिक्सिंग कर ली, अच्छे से पका लिया, उसके बाद ये चने जो है पानी के समेत मैंने डाल दिए। तो हमने बिल्कुल लिमिटेड पानी ही डाला था, उतना ही पानी हमें चने के लिए चाहिए। तो पूरा चना, पूरा पानी मैंने डाल दिया है। वीडियो कैसा लग रहा है, पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और इसको मैं अच्छे से मिला ले रही हूँ और ढक कर इसको हम छोड़ देंगे धीमी आंच पे बीच बीच में थोड़ा घुमाते रहिए और 10 मिनट में ये चने बनकर तैयार हो गए। इसमें एक छोटा चम्मच घी का ऊपर से मैं डाल दे रही हूँ। गैस को मैंने कर दिया है बंद। ये अच्छे से सूख चुके थे, गैस को ऑफ़ कर लिया। घी मैंने इसलिए डाला था कि अच्छी सी जो शाइन बनी रहे चनों की, बहुत बढ़िया लगता है। आपको पसंद हो तो ज़रूर घी ऐड कीजिएगा और लास्ट में थोड़े से बारीक कटे हुए हरे धनिए से आप कर लीजिए इसको गार्निश। तो हमारे चने जो है बनकर बिल्कुल तैयार है। माता रानी के नवरात्रि चल रहे हैं तो अष्टमी या नवमी पे ज़रूर इसको बनाइएगा, बहुत पसंद आएँगे आप सबको। इतने टेस्टी है कि मैं आपको क्या बताऊँ। और एक एक चना आप देखोगे मसाले से लपेटा हुआ है, बहुत ही बढ़िया सा हमने जी मसाला बनाया ना डिफरेंट तरीके से, ये आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट तो बनता है, माता रानी को खुश कर दीजिए। अष्टमी या नवमी पे ये चने ज़रूर आप माता रानी को भोग लगाइए। अब जब लाइक या फॉलो करते हो ना तो बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहिगुरु।